हेलो दोस्तों आपके स्वागत है आपके अपने यूटुब चैनल जॉब डिडेक्टर पर आज हम डिसकस करेंगे हमारा जो सेशन चल रहे हैं डाट इस्टिल जड एक्जामनेशन 2022 पर जो हमारा करें इंवरेश्टी ट्रेंड का क्लास चल रहा है आज हम उसी क्लास को लेकर क्यों डेखें आज कोका मारा पहला क्षुटन क्या बोलर तो वोटस्टों वट इस दी फूल फॉर्म ओ इंप उस्टाओ जसमें पूछा तरह नियुक्त क्लास में पूछाता है दोस्तों की If इसका करेंट आंसर है इंटनेट ऑफ इंक्ग्स दाठार छी सानल और नटिट इ option number c internet of things the full form of iot is internet of things देखें यहां पर क्या लिखा है iot के बार में थोड़ा होती यहां पर explanation ने देखें क्या दिया हुआ the full form of iot is the internet of things iot means iot का मतलब क्या है दोस्तों accessing and controlling equipments and devices that are daily used through the internet internet के through जो हमारा daily used devices होता है उसमें जितना भी access and control equipments कौन करता है iot करता है ठीक है iot का मतलब क्या होता है जो devices उसमें हमारा accessing and controlling equipments है जो के हमारा daily used होता है internet के through चलिए next question क्या है next question देखें what is iot इससे पहला question previous question क्या था दोस्तों कि iot क्या है iot का full form क्या है iot का full form of internet of things but अब हम पूछ रहें कि iot क्या है what is iot iot क्या है दोस्तों number of physical objects embedded with sensors iot क्या है network sorry network of physical objects network of physical object जो कि embedded किसे है sensor से वो क्या होता हमारा iot होता है ठीक है देखें the iot of the iot is a network of physical objects embedded with sensors software and the other technologies for exchanging data with the other data over the internet iot के सबसे पहले जो हमारा iot क्या होता है iot क्या होता हमारा physical objects जो होता है sensor के साथ invent होता है software और जो other technologies होता है किसलिए for explaining exchanging data data को exchange करने के लिए दूसरे device के साथ over the internet through the internet ठीक है सबसे पहले जो हमारा term है दोस्तों who coined the term internet of things सबसे पहले जो हमारा iot है यह term को कौन क्या है सबसे पहले किसने इस word को यह किया term को किसने किया है इसको किया Kevin Aston कि के विन आस्टन अप्शन नमभर ए केविन एस्टन फ़र्स्ट कोईन दी तर्म इंटरेट अव थिंक्स निए तो जोरा केविन ने केविन एस्टन ने को 커ण किया था ह। ज्रोरा को इंटरफ फिंक्स कब किया था नैंतिननी 만든े मैं किया था कब 1999 during his work as projector and Campbell to describe the network connecting object in the physical world with the internet कब किया था वो जब अपना काम कर रहे था अब कर रहे था पॉक्टर and gamble to describe the network network को describe करने के लिए connecting objects in the physical world with the internet ठीक है देखें फिर हमारा एक next question के आगे आयोटी से related कि वेन वोस दी अक्च्वल टम आयोटी कोई अभी मैंने आप लोगों को बताया ना दोस्तों कि हमारा आयोटी जो टम है उसको किसने कोईन किया केविन आस्टन ने कोईन किया ठीक है कब कोईन किया है 1999 में कोईन किया है तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जागगा option नमबर option नमबर बी 1999 किसने किया है किशने किया था है तो इस नेटवर्ण एक्चेंज ओबजेक्ट के थू नेटवर्क एक्चेंज कर रहे थे लोग में तभी ने तब उन्होंने यह जो ऑ्योटी यह उस टम को कोईन किया था और किस यहर में किया था 1999 में देखें हमारा अगला क्वेशन क्या है विच आफ दी फॉलिंग इस नौट आ आयोटी डिवाइस यहां पर जो आप्शन दिया वहना हमारा चार्टो इन चारों टम में हमारा कौन सा आयोटी डिवाइस नहीं है कि इसमें क्या है लापटोफ अजियू आ टाबलेट टेबल तो सबको पताए टेबल थोड़ी हमारा एक इक आई ऑटी डिवाइस होगा वहां से हमारे थोड़ी डाट एक्षिंज हो सकते त्रूधी इंटरणेट नहीं हो सकते न दोस्तों तो यहां पर क्या हो जागा टेबल और इक जामपल क्या हो घ्राइन से सरा यहांrist City ब्ली रॉतास ब्ली वह फेकिलगे में बैशिय Aa a अeg्लेंट किया जा सकता है इंटनेट में देला सकता ना मैं असकार मारें क्या हुचांड Ini किस हमारा iot devices हो जाएगा चलिए अगला question हमारा क्या है which of the falling is false about iot device यहां पर चार्थ option दिया वह है न दोस्तों चार्थ हो इन चारो option में कौन से हमारा statement हो false है किसके regarding iot devices के regarding कौन से statement हमारा false है देखिए तो पहला statement क्या बोल रहा है पहले statement बोल रहा है कि iot devices use the internet for connecting and sharing data यह तो हमारा true हो जागे यह तो सही है na iot तो यही काम गता है दूसरा क्या है iot devices need microcontroller exchange कर रहा है collect कर रहा है share कर रहा है internet के थुरू एक कर रहा है तो इसको microcontrollers का जरुवत पर रहेगा दोस्तों ठेक है थर्ड क्या बोल रहा है iot devices use wireless technology wireless technology मतलब connected होता है na internet के थुरू तो wireless technology भी use कहता है तो यह भी तीन हो statement तो हमारा correct हो गया option number d which of the following is false about iot devices iot devices are completely saved यह जो है हमारा यह false हो जागा देखे क्या लिखा है यह पर iot devices are wireless devices and thus they use the internet for collecting and sharing data because they store data and sometimes hackers access them hacker जब access करेंगे तो वो safe नहीं होगा हम लोग के लिए जिसका correct answer हो जागा option number d next क्या है दोस्तों which of the following is not a iot platform जो हमारा option दिया हो है ना चाटो इसमें से कौन सा हमारा iot platform नहीं है कौन सा हमारा iot platform नहीं है देखें amazon web services microsoft azure sales force flip card इसमें से कौन सा हमारा iot platform नहीं है दोस्तों हम लोगों इतना तो पता ही होगा कि flip card जो हमारा e-commerce website है ठीक है वहां पर marketing facilities होता है flip card तो हमारा iot platform नहीं होगा दोस्तों तो इसका correct answer क्या हो जागा option number d flip card ठीक है देखें देखें यह पर क्या लिखाओ है था उसे important points जो लिखाओ है उसको देखते हैं amazon web series microsoft azure sales force provide cloud computing iot services but flip card जो है वह हमारा e-commerce website है जो की marketing facilities provide करता है इसलिए हमारा जो flip card हो जाएगा वह एक iot platform नहीं है अगले question की तरफ चलते देखें अगला question क्या है हमारा which of the following is not an application of iot जो हमारा chart हो दियावन option इसमें से कौन सा जो हमारा हमारा iot का application नहीं है हमारा iot का application क्या हो जागा vmp280 vmp280 यह हमारा iot का application नहीं है ठीके लेखें क्या लिखाओ है smart home smart city self-driving cars are the application of iot system but bmp280 is a sensor वह किसले हम यूज़ करते है to measure air pressure ठीके bmp280 जो है एक sensor है जो कि air pressure को measure करने के लिए यूज़ किया जाते है but हमारा जो यह पे smart home smart city और self-driving cars यह सब तो क्या है iot devices next next which of the falling is not a fundamental component of iot system चार्टो जो option दिया हुए दोस्तों चार्टो option में कौन सा हमारा जो है which of the falling is not a fundamental component fundamental component नहीं है iot system का कौन सा sensor तो चाहिए मैंने यह पहली में कहा था वो access क्या करता है sensor दूसरा है क्या connectivity और data processing iot system में होता ही होता है user interface होगा तो क्या है transformer transformer का तो कोई लेना देना नहीं है हमारा iot में ठीक है iot component में मारा transformer का कुछ लेना देना नहीं तो इसका correct answer क्या हो जागा option number d transformer is not a fundamental component of an iot system sensors are required to collect data sensor हम किसले यूज करते है connect data के लिए network connecting is required for data processing and to interface with the user ठीक है but transformer are not required as they are used for voltage transformation transformation transformer जो है voltage transformation के लिए यूज होता है इसका तो इमाह पे iot system में इसका कोई component यूज नहीं होता है तो इसका correct answer हो जाएगा option number हमारा d चलिए यह बढ़ते हमारे आखली question की तरफ जो भी हमारे चैनल पे new है प्लीज हमारे चैनल को subscribe कर लिजे दोस्तों station को like कीजिए और अपने friends के साथ जादर से जादर शेयर कीजिए वीडियो के description में आपको हमारे telegram का link मिल जाएगा महां से आप हमारे ग्रूप में join हो सकते हैं तो चलिए बढ़ते हमारे आखरी question की तरफ देखिए आखरी question हमारे क्या बोल रहा है what is the full form of IIoT IIoT का full form क्या है दोस्तों IIoT का full form हमारा क्या है इसका full form हम इंडस्ट्रियल इंटर्नेट ऑफ थिंग्स IIoT का full form है इंटर्नेट ऑफ थिंग्स IIoT का full form है इंडस्ट्रियल इंटर्नेट ऑफ थिंग्स ठीक है देखिए the full form of IIoT is the industrial internet of things it is used for industrial oriented application and communication transportation is done with both wired and wireless devices इसको हम किस लिए यूज़ करते हैं इन्ड़ेस्ट्रियल ओरियंटेट इसका के लिए यूज़ करते हैं and communication transportation के लिए वह वायर के थूप डिवाइज़ के भी थूप सकते हैं और वायरलेस डिवाइज़ के थूप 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 हो सकते हैं थांक्यू झाल झाल